Hello friends, welcome to my channel hashtag creative arti porwal. दोस्तों मैं हूं आरती और आज हम बात करेंगे एक ऐसे स्टेट की जिसने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एक स्पेशल Counselling के लिए स्पेशल राउंड निकाला है। तो पूरी न्यूज़ आपको दूंगी, लेकिन उसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। दोस्तों नोटिस है regarding new enrolment number, fee payment and registration for college level dental counselling and AYUSH counselling for special round central mop up and college level mop up round. दोस्तों वेस्ट बंगाल ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर आयुष Counselling और बीडीएस Counselling दोनों के लिए एक स्पेशल राउंड निकाला है, मॉपअप राउंड और College Level Mop Up Round। तो इसके बारे में नोटिस है, the candidates who have qualified NEET UG 2020 and still not allotted and not yet applied online for fresh enrollment, fee payment and registration for dental college round and our AYUSH UG rounds, special round, central mop-up, college level mop-up are hereby informed that the process of online, online enrollment, fee payment and registration will start from 22 January 12 बजे से लेकर 25 जनवरी को दोपहर के 2 बजे तक ये रहेगा। तो जिन बच्चों ने अभी तक किसी भी प्रकार का कोई रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, किसी में एडमिशन नहीं मिला है उनको, वो रजिस्ट्रेशन अब करा सकते हैं। उनके लिए गोल्डन चांस है कि 22 जनवरी से लेकर 25 जनवरी तक आप रजिस्ट्रेशन करा लीजिए। Candidates who have enrolled and paid earlier but not registered, they are only required to register. जिन्होंने पहले रजिस्टर नहीं किया है केवल उन्हीं को ही चांस मिलेगा। The candidates who have enrolled earlier but not paid and not registered earlier, they are only required to pay and register. लेकिन जो पेमेंट पहले कर चुके वो पेमेंट नहीं करेंगे, और जिन्होंने पहले पेमेंट भी नहीं किया है, रजिस्टर भी नहीं किया है, वो दोनों काम कर सकते हैं। The candidates who have already registered but yet not allotted in any round of medical or dental or AYUSH counselling need not enroll, pay, register. They are automatically allowed for such rounds as state above. जिन बच्चों ने पहले रजिस्ट्रेशन कराया है किसी भी राउंड में और उनको कोई सीट नहीं मिली है, उनको दोबारा से रजिस्ट्रेशन कराने की ज़रूरत नहीं है, ना ही उनको पे, पेमेंट करने की ज़रूरत है। जो अब ऑटोमेटिकली वो इस राउंड के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। The list of enrolled and registered candidates allowed for such rounds will be published on 25 January after 6 PM. Further details will be provided in the website as no personal communication is made. Interested and eligible candidates are requested to visit the website frequently. Candidates who are already admitted in mental, medical, dental seats are not allowed. Candidates who are not reported or surrendered are not allowed. तो दोस्तों ये बहुत अच्छी न्यूज़ है। मैं पूरी न्यूज़ फिर से आपको एक बार समरी के रूप में समझा देती हूँ।
वेस्ट बंगाल में जिन बच्चों ने अभी तक किसी भी प्रकार का रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है वो करा सकते हैं फ्रेश रजिस्ट्रेशन। 22 जनवरी यानी आज से 25 जनवरी तक जो है दोपहर के दो बजे तक आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, लेकिन जिन बच्चों ने पहले रजिस्ट्रेशन कराया है उनको ज़रूरत नहीं है। ये एक स्पेशल राउंड है, central mop up round, college level mop up round. ये आयुष Counselling के लिए, बीडीएस Counselling के लिए, सभी के लिए एक कंबाइंड मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। ये मेरिट लिस्ट आपकी वेबसाइट पर आ जाएगी 25 जनवरी को शाम को 6 बजे। इस लिस्ट में जिन बच्चों का नाम होगा उनको कोर्स वाइज कि किसी को बीएमएस मिला है या बीडीएस कोर्स मिला है, तो आप जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो वेबसाइट को चेक करते रहें और रजिस्ट्रेशन करा लें। रजिस्ट्रेशन की एलिजिबिलिटी दी हुई है, कायदे से आप चेक कर लीजिएगा कि कौन से कैंडिडेट को रजिस्ट्रेशन कराना है, कौन से कैंडिडेट को नहीं कराना है। जो बच्चे पहले ही करा चुके हैं आयुष Counselling के लिए या डेंटल के लिए, लेकिन उनको अभी तक कोई सीट अलॉट नहीं हुई है, तो उन बच्चों को दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं कराना है, ना ही पेमेंट करनी है, वो इसके लिए खुद ही ऑटोमेटिकली अलाउ हो जाएंगे। तो ये पूरी न्यूज़ थी आपकी गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल की। अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। Thank you.